अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से एकदम करारे Crispy Chicken Pakora. बहुत ही शानदार घर पर बनते हैं और बाजार से बेहतर माशाल्लाह घर पर बनते हैं। ये देखिए कितने क्रिस्पी है, आप सुन सकते हैं माशाल्लाह। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है आधा किलो चिकन, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के मैंने नितारने रख दिया था 10-15 मिनट के लिए। उसके बाद आप चाहें तो पैट ड्राई भी कर सकते हैं इसको थोड़ा सा। अच्छा, ये मैंने मीडियम पीसेस किए हैं, आप छोटे भी कर सकते हैं, बड़े भी रख सकते हैं। एक बाउल में डाल दीजिए। अब इसमें डाल दीजिए नमक स्वाद अनुसार या आधा छोटा चाय का चम्मच। आधे नींबू का रस भी निचोड़ कर डाल दीजिए, संभाल कर डालिएगा कि बिज्जे ना चले जाएं। अच्छा, इसके साथ साथ डाल दीजिए एक टेबलस्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा छोटे चाय का चम्मच चाट मसाले का पाउडर डाल दीजिए, आधा छोटे चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स, एक छोटा चाय का चम्मच दरदरा पीसा हुआ और भुना हुआ साबुत धनिया, एक छोटे चाय का चम्मच भुना और पिसा हुआ ज़ीरा पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर डाल दीजिए, आधा छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, चुटकी भर मैं फूड कलर डाल रही हूँ तंदूरी वाला, आपने नहीं डालना तो कोई बात नहीं, ऑप्शनल है ये। आधा छोटे चाय का चम्मच काला नमक, बहुत अच्छा स्वाद आएगा इससे। और तीन चार हरी मिर्चियों को बारीक काट कर डाल दीजिए या फिर कूट कर डाल दीजिए, अपने स्वाद अनुसार डालिएगा हरी मिर्चियाँ। और बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। एक छोटे चाय का चम्मच हाथों की मदद से क्रश करके सूखी कसूरी मेथी को भी डाल दीजिए। चार टेबलस्पून भरकर चावल का आटा, जी हाँ चावल का आटा बहुत नेसेसरी, इसी से क्रिस्पीनेस आएगा और काफ़ी देर तक क्रिस्पी ही रहते हैं माशाल्लाह, तो ये ज़रूर डालिएगा। और दो टेबलस्पून बेसन का आटा डाल दीजिए। सारी चीज़ों को सबसे पहले तो मिक्स कर लीजिए, उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालें, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, दो चार टेबलस्पून जितना पानी डालें, थोड़ा थोड़ा पहले डालिएगा। और ऐसा लगे कि मिक्स हो गया है, बस ऐसा थिक थिक ऐसा मसाला चिपका चिपका लगे, बस वहां तक ही आप उसे पानी डालिएगा और उसको बहुत अच्छे से मिक्स करके साइड पर रख दीजिए। अब उसे ढक कर फ्रिज के अंदर एक दो घंटे के लिए मैरिनेट करने साइड पर रख दीजिए। अगर आपके पास समय ना हो तो आप यहीं से शुरू कर सकते हैं। चलिए दो तीन घंटे हो चुके हैं, मैंने तेल रख दिया है फास्ट आंच पर। जब अच्छा गर्म हो गया तो मीडियम आंच कर दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारी ये जो अच्छे वेल कोट करे हुए चिकन के पीसेस डालते जाएं एक एक करके, और जितना आपकी Pateeli में समा पाए, जितना आपकी कढ़ाई में समा पाए उतने ही डालिएगा, एकदम ओवर क्राउडेड मत कर दीजिएगा। और इसे मीडियम आंच पर तकरीबन छः से साढ़े छः मिनट तक पका लीजिए। पहले आधे मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिएगा, आधे एक मिनट तक, जब आपको लगे कि पीछे से ये जो इसका लिक्विड जो फॉर्म है वो अच्छा सॉलिड फॉर्म में हो चुका है तब्दील, तो इसे आधे एक मिनट के बाद पलट दीजिएगा और उलट पलट करते हुए चिकन को छः सात मिनट तक पका लीजिए। तब तक लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे और क्रिस्पी भी हो जाएंगे। चलिए छः सात मिनट हो गए, मैं इन्हें निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर नहीं रख रही हूँ, छन्नी के ऊपर रख रही हूँ और नीचे कोई एक डिश रख देती हूँ, जो भी तेल नितर जाएगा उसमें से। चलिए इसी तरीके से बैचेस के अंदर फ्राई कर लीजिए और टिश्यू पेपर के ऊपर मत रखिएगा, उससे थोड़े से सौगी हो जाते हैं। अब आप छन्नी के ऊपर रखेंगे ना जब आप फ्राई करने के बाद, तो वो ज़्यादा क्रिस्पी रहेंगे। तो चलिए बैचेस के अंदर इसे फ्राई कर लीजिए। मैंने फ्राई कर लिया है तो इसे निकाल लेती हूँ और मैं आपको पहले इसकी अब बता देती हूँ कि कितने क्रिस्पी बने हैं माशाल्लाह, और टेस्ट ही तो बहुत ज़्यादा है। ये देखिए, है ना बढ़िया से, क्या आवाज़ आ रही है माशाल्लाह, बढ़िया क्रिस्पी क्रिस्पी करारे करारे बने हैं। अब इसे निकाल कर एक सर्विंग डिश के अंदर डाल दीजिए। वैसे मैंने है ना वो जो दही वाली हरी चटनी है उसके साथ सर्व कर रही हूँ, वैसे आपको भी उसके साथ सर्व करना है तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो चलिए ये बन गए हमारे बढ़िया से मज़ेदार बाजार से बेहतर Crispy Chicken Pakoda. सर्व कीजिए गर्मा गर्म। अच्छा, हरी मिर्चियाँ और लाल मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा ये रेसिपी के अंदर।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।